नमस्कार मित्रों, आप सभी का Om digital study के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन। आज के सेशन में हम राजस्थान के कंजर्वेशन रिजर्व के बारे में है वो डिस्कस करेंगे। हमने पहले जो नेशनल पार्क है, टाइगर रिजर्व है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इत्यादि, उनका क्या महत्व है, क्यों बनाए जाते हैं, उन पर है वो डिस्कस किया और उसके बाद में उनके महत्वपूर्ण तथ्यात्मक चीज़ें हैं उस पर डिस्कस किया। तो अगर कंजर्वेशन रिजर्व की बात करें तो कंजर्वेशन रिजर्व मेनली राज्य सरकार के द्वारा है वो इसकी अधिसूचना जारी की जाती है और यह भी जो भारत सरकार के द्वारा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 है वो बना था, उसी वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत राज्य सरकार अधिसूचना है वो जारी करती है। तो अब इसको क्यों है वो अधिसूचना जारी की जाती है? तो इसके लिए कंजर्वेशन रिजर्व के लिए हमने जैसे फॉरेस्ट वाला जो चैप्टर पढ़ा तो उसमें हमने देखा कि राजस्थान में जो वन विभाग के द्वारा तीन भागों में है वो जो वनों को है वो कैटेगराइज किया गया है, प्रोटेक्टेड कैटेगरी के फॉरेस्ट, रिजर्व्ड कैटेगरी के और अनक्लासिफाइड कैटेगरी के फॉरेस्ट। जो प्रोटेक्टेड और रिजर्व्ड कैटेगरी के जो फॉरेस्ट होते हैं, आरक्षित और संरक्षित कैटेगरी के जो फॉरेस्ट होते हैं, उन वनों पर राज्य सरकार का पूरा अधिकार होता है और इस प्रकार के संरक्षित और आरक्षित वन खंड वाले किसी क्षेत्र पर अगर बायोडाइवर्सिटी की अधिकता हो, वन्य जीव जंतु इत्यादि है वो वहाँ पर अधिक बहुलता में रहते हो, वन जंगल इत्यादि भी काफ़ी फैला हुआ हो, तो ऐसे एरिया में, पर्टिकुलर एरिया में जो पाए जाने वाले जीव जंतु है, पशु पक्षी है, इनों इन पशु पक्षियों जीव जंतुओं को संरक्षित करने के लिए, प्रोटेक्टेड करने के लिए राज्य सरकार किसी विशेष क्षेत्र को कंजर्वेशन रिजर्व के रूप में है वो अधिसूचित करती है। और ये कंजर्वेशन रिजर्व है एक बफर जोन का कार्य करता है। किसके मध्य? आसपास के नेशनल पार्क हैं या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इत्यादि है, तो उसके आसपास में बफर जोन का है वो कार्य करता है, उसकी परिधि वाला एरिया बेसिकली है वो रहता है। और इन फ्यूचर अगर उस पर्टिकुलर एरिया में ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी इत्यादि है वो रहती हैं और, और आगामी राज्य सरकार को लगता है कि इस क्षेत्र को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के रूप में है वो दर्जा दे दिया जाना चाहिए या नेशनल पार्क या टाइगर रिजर्व है वो घोषित किया जाना चाहिए, तो सरकार इस तरीके से भी इस पहले वाले कंजर्वेशन रिजर्व को नेशनल पार्क, टाइगर रिजर्व या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के रूप में भी दर्जा दे सकती है। ठीक है, तो ये आपके अगर राजस्थान में बात करें एट प्रेजेंट, तो राजस्थान में 36 क्या है कंजर्वेशन रिजर्व है, संरक्षण आरक्षित जो क्षेत्र हैं वो कितने हैं, 36 कंजर्वेशन रिजर्व हैं। अब तक हमने जो नेशनल पार्क पढ़े तो हमने कहा कि फाइनली अप्रूव्ड तीन राजस्थान के नेशनल पार्क हैं, रणथंबोर, केवलादेव, मुकुंदरा हिल्स। राजस्थान के पांच टाइगर रिजर्व है जिसमें रणथंबोर, सरिस्का, रणसर, मुकुंदरा यानी कि मुकुंदरा हिल्स, उसके बाद में चौथा रामगढ़ विषधारी बना और पांचवा धौलपुर करौली, पांच आपके राजस्थान के टाइगर रिजर्व। और 26 राजस्थान में क्या है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी वन्य जीव अभ्यारण्य है। और 36 राजस्थान में संरक्षण रिजर्व है, कंजर्वेशन रिजर्व है। ठीक है, तो ये बात पहली तो फैक्ट मोटे तौर पर आपको ध्यान में रखना है कि राजस्थान में आरक्षित क्षेत्र कितने हैं। तो राजस्थान में वर्तमान में कुल छत्तीस, हिंदी में इसको कहें तो आरक्षित संरक्षित क्षेत्र के रूप में है वो जानते हैं, लेकिन ज़्यादातर परीक्षा में इत्यादि आपको कंजर्वेशन रिजर्व के नाम से ही देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये कंजर्वेशन रिजर्व राजस्थान में कितने हैं, थर्टी सिक्स है। ये मोटे तौर पर आपको फैक्ट ध्यान में रखना है। अब राजस्थान में इस कंजर्वेशन रिजर्व से संबंधित आपकी परीक्षा में किस प्रकार के सवाल पूछे जाते हैं, आपको इसमें क्या-क्या ध्यान रखना है वो जरूरी है। तो राजस्थान में इन कंजर्वेशन रिजर्व से संबंधित आपकी परीक्षा में जो सवाल पूछे जाते हैं वो मेनली जिलों से संबंधित पूछे जाते हैं कि कौन सा कंजर्वेशन रिजर्व है, किस जिले में है वो सिचुएटेड है। ठीक है, और मोस्ट रिपीटेड अब तक कंजर्वेशन रिजर्व से सबसे ज़्यादा जो सवाल आए हैं वो यहीं से आए हैं कि कौन सा कहाँ स्थित है, संबंधित जिला आपको सुमेलित करवाने के लिए या फिर कोडिंग से आपको है वो उनको सुमेलित है वो करवाया जाता है। तो ये सबसे ज़्यादा इस कंजर्वेशन रिजर्व से है वो पूछा गया है। छत्तीस है, छत्तीस को हम नए जिलों के अनुसार मैप के माध्यम से देखने का है वो प्रयास करेंगे ताकि आपको अच्छी तरीके से ये चीज़ याद हो जाए। दूसरा इसमें जो सवाल पूछा जाता है वो कुछ कंजर्वेशन रिजर्व है जिसकी कुछ महत्वपूर्ण विशेषता है, कुछ वन्य जीव इत्यादि के लिए वो जाना जाता है, तो उससे संबंधित कोई सवाल पूछा जाता है। इसके अलावा राजस्थान का सबसे बड़ा कंजर्वेशन रिजर्व कौन सा है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा कौन सा है, इस तरीके के सवाल आते हैं। राजस्थान का सबसे नवीनतम कंजर्वेशन रिजर्व कौन सा है, पुराने कंजर्वेशन रिजर्व है यानी कि सबसे ओल्डेस्ट कौन सा है, इस प्रकार के सवाल है वो पूछे जाते हैं। तो इनसे संबंधित तीन चार डायमेंशन के जो सवाल पूछे जाते हैं जो मैंने आपको बताया, और जिस डायमेंशन से सवाल पूछे जाते हैं हर तरीके से हम इन पर वो चर्चा करेंगे, डिस्कस करेंगे, ताकि आपके कोई भी जो प्रश्न है इस कंजर्वेशन रिजर्व से पूछा जाए तो वो गलत ना हो। और एक प्रश्न निश्चित रूप से यहाँ से आपसे पूछा जाता है। अब तक हमने जो पहले वाले जो टाइगर रिजर्व हैं।
इसके अलावा नेशनल पार्क है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इत्यादि है वो डिस्कस किया। तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में कुछ नए जिलों के अनुसार है वो चेंजेस हमें देखने को मिला। बाकी वालों में नेशनल पार्क में कोई विशेष नहीं है और टाइगर रिजर्व में थोड़ा बहुत है, अलवर इत्यादि, बाकी किसमें है नहीं। इसमें सबसे ज़्यादा हमें नए जिलों के अनुसार है वो चेंजेस देखने को है वो मिलेगा, क्योंकि इसकी संख्या भी बहुत ज़्यादा है। तो इसमें नए जिलों के अनुसार क्या कुछ इधर उधर हुआ है वो भी हम है वो देखेंगे। इसमें सबसे पहले हम देखेंगे कि राजस्थान में जो कंजर्वेशन रिजर्व इत्यादि है उसकी जो अधिसूचना है वो किस प्रकार से जारी होती है, कौन से एक्ट के तहत है ये आती हैं, और इसके बाद में राजस्थान का पहला कौन सा है और नवीनतम कौन सा है वो भी हम है वो थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए, इस कंजर्वेशन रिजर्व की बात करें तो कंजर्वेशन रिजर्व के लिए अधिसूचना है वो कौन जारी करता है, तो अधिसूचना जारी की जाती है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ऑफ राजस्थान के द्वारा, राजस्थान वन विभाग के द्वारा। और राजस्थान में पहली बार किसी कंजर्वेशन रिजर्व की अधिसूचना जारी की राजस्थान के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने, तो उसकी डेट थी 13 अक्टूबर 2008 को। 13 अक्टूबर 2008 को बीसलपुर कंजर्वेशन रिजर्व के नाम से राजस्थान का पहला कंजर्वेशन रिजर्व है वो बनता है। तो ये बहुत अच्छा और महत्वपूर्ण फैक्ट है, ध्यान में रखना है आपको कि राजस्थान का पहला कंजर्वेशन रिजर्व कौन सा है, तो बीसलपुर राजस्थान का पहला कंजर्वेशन रिजर्व है। इसकी अधिसूचना कब जारी हुई, तो 13 अक्टूबर 2008 को इसकी अधिसूचना है वो जारी हुई। और ये अधिसूचना किसके तहत जारी की जाती है, तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है, वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972। और ये अधिनियम राजस्थान में लागू कब हुआ, तो 1 सितंबर 1973 को राजस्थान में है ये लागू किया जा चुका है। तो ये भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। वन्य जीव संरक्षण एक्ट 1972 राजस्थान में 1 सितंबर 1973 को लागू हुआ। तो ये सवाल राजस्थान के विशेष संदर्भ में पूछा जा सकता है, कब लागू हुआ। तो इसी एक्ट के तहत राजस्थान में किसका नोटिफिकेशन जारी किया है, कंजर्वेशन रिजर्व का नोटिफिकेशन जारी किया जाता है। इसकी धारा छत्तीस के या छत्तीस ए के उपबंधों के तहत कंजर्वेशन रिजर्व है वो जारी किया जाता है। तो राजस्थान का जो पहला कंजर्वेशन रिजर्व बना था उसका नाम क्या है, बीसलपुर कंजर्वेशन रिजर्व। बाकी हम पूरी लिस्ट देखेंगे बाद में कि पहला कौन सा है, उसके बाद में दूसरा कौन सा है, और एटलीस्ट वर्तमान तक छत्तीसवां कौन सा है वो सारा देखेंगे। लेकिन स्टार्टिंग में थोड़ा सा देख लेते हैं। बीसलपुर प्रथम राजस्थान का कंजर्वेशन रिजर्व है, ठीक है। और ये कौन कौन से जिले में है, तो जिलों की अगर बात करें तो ये राजस्थान में वर्तमान में पहले तो टोंक जिले में था, ठीक है, लेकिन वर्तमान में ये दो जिलों में है वो फैला हुआ है। कौन कौन से जिलों में? तो बीसलपुर कंजर्वेशन रिजर्व है अगर बात करें तो एक तो टोडा रायसिंह और देवली, दो तहसीलों में ये है वो आपका स्थित है। तो टोंक जिले का जो टोडा रायसिंह है वो वर्तमान में टोडा रायसिंह तहसील है वो केकड़ी जिले में है वो शिफ्ट हो गई है। तो एक तो टोडा रायसिंह तहसील में है तो केकड़ी जिला हो गया, और दूसरा ये देवली तहसील में है, देवली वर्तमान में एट प्रेजेंट टोंक जिले में ही है। तो ये टोंक और केकड़ी दो जिले में है वो फैला हुआ है। तो बीसलपुर कंजर्वेशन रिजर्व है किस जिले में आपसे पूछ लिया जाए तो टोंक व केकड़ी। कोई भी एक जिला आपसे पूछा जाए का बीसलपुर कंजर्वेशन रिजर्व किस जिले में है, टोंक में है, अजमेर में है, नागौर में है, इस प्रकार से आपके विकल्प दे दिए जाए तो आप टोंक बता देना, और दोनों साथ में खैर है वो देंगे नहीं, और इस प्रकार से दिया तो खैर सवाल डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका बीसलपुर कंजर्वेशन रिजर्व राजस्थान का पहला कंजर्वेशन रिजर्व तेरह अक्टूबर 2008 को इसकी अधिसूचना है वो जारी होती है। और राजस्थान का वर्तमान में जो कंजर्वेशन रिजर्व यानी कि नवीनतम जो छत्तीसवां कंजर्वेशन रिजर्व है वो कौन सा है? तो वर्तमान में छत्तीसवां जो कंजर्वेशन रिजर्व है उसका नाम है अमरक महादेव लेपर्ड संरक्षण आरक्षित या अमरक महादेव लेपर्ड कंजर्वेशन रिजर्व। ये कहाँ स्थित है? तो ये उदयपुर में स्थित है अमरक महादेव कंजर्वेशन रिजर्व है। इसके लिए आपकी सात अक्टूबर 2023 को अधिसूचना जारी हुई। तो सात अक्टूबर को इसके साथ में और भी है, ठीक है, एक की नहीं हुई है, दो तीन और हैं, तो उस पर भी हम चर्चा करेंगे। तो पहला कंजर्वेशन reserve Bisalpur conservation reserve Kekri और टोंक जिला, और राजस्थान का नवीनतम कंजर्वेशन reserve Amrak Mahadev leopard conservation reserve सात अक्टूबर 2023 को इसकी अधिसूचना जारी हुई, इसकी घोषणा है वो हुई। तो ये बात तो आपको स्टार्टिंग में ध्यान में रखनी है थोड़ी बहुत। आगे हम डिस्कस करेंगे राजस्थान के वेरियस कंजर्वेशन रिजर्व है और उन कंजर्वेशन रिजर्व की लोकेशन क्या है। पहली बात तो ये आपको ध्यान में रखना है, चाहे हमने वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पढ़ी तो उसमें भी हमने लोकेशन को अच्छी तरीके से वो देखने समझने का प्रयास किया, और इसमें भी आपको अच्छी तरीके से देखना है कि राजस्थान का कौन सा कंजर्वेशन रिजर्व है, किस जिले में सिचुएटेड है, और सबसे ज़्यादा सवाल यहीं से पूछा जाता है। इसके अलावा एक सवाल इस बारह से भी बनता है कि राजस्थान का ऐसा कौन सा जिला है जिसमें सबसे ज़्यादा संरक्षण आरक्षित क्षेत्र है, कंजर्वेशन रिजर्व है, तो वो हमारा बारह जिला है। तो ये बात भी आप लोगों को ध्यान में है वो रखना है। तो देखिए राजस्थान का पहला जो कंजर्वेशन रिजर्व है ये बीसलपुर, यहाँ पर शॉर्ट में नाम लिखा है कंजर्वेशन रिजर्व के आ, आगे सी आर सी यानी कि कंजर्वेशन आर फॉर रिजर्व, ठीक है। तो इसको आप है वो समझ लेना, सी आर का मतलब कंजर्वेशन रिजर्व है, ठीक है। तो राजस्थान में अगर बात करें तो पहला जो कंजर्वेशन रिजर्व है ये कौन सा है? बीसलपुर कंजर्वेशन रिजर्व।
ये आपका यहाँ पर पड़ता है। ये केकड़ी का हिस्सा है और ये टोंक का है, तो टोंक का कुछ हिस्सा है इस बीसलपुर कंजर्वेशन रिजर्व में, देवली तहसील वाला कुछ हिस्सा है वो आता है, ठीक है। तो ये बीसलपुर किस में हो गया? टोंक और केकड़ी में। तो ये आपका कौन सा कंजर्वेशन रिजर्व है? बीसलपुर यहाँ पर अवस्थित है। बीसलपुर कंजर्वेशन रिजर्व कौन से जिले में है? टोंक और केकड़ी, इन दो जिलों में है, ठीक है। इसको मैं ये जो घेरा है वो हटा देता हूँ ताकि आपको वो स्पष्ट रूप से बाद में नजर आ जाए, ठीक है। तो ये बीसलपुर कौन से जिले में है? टोंक और केकड़ी में है। राजस्थान का पहला कंजर्वेशन रिजर्व, पहला कंजर्वेशन रिजर्व कौन सा है? बीसलपुर, जो कि केकड़ी और टोंक में है। इसके अलावा एक कंजर्वेशन रिजर्व है खड़मोर कंजर्वेशन रिजर्व, ठीक है। राजस्थान के 33 जिलों के लिए 33 जो शुभंकर है वो भी 2016 में है वो जारी किए गए थे। और उस According जो आपका सबसे ज़्यादा अगर बात करें कि खड़मोर जो पक्षी है वो अजमेर में पाया जाता है और अजमेर के जिले के शुभंकर के रूप में भी खड़मोर पक्षी है वो नामित किया है। तो वर्तमान में आपसे पूछ लिया जाए कि खड़मोर पक्षी किस जिले का है, वो शुभंकर है, मस्कट है, तो खड़मोर जो पक्षी है ये अजमेर का शुभंकर है। लेकिन खड़मोर कंजर्वेशन रिजर्व की बात करें वो किस जिले में है, तो खड़मोर कंजर्वेशन रिजर्व है वो केकड़ी जिले में है। यह बात आप लोगों को ध्यान में वो रखना है, ठीक है। तो केकड़ी में कौन सा है? खड़मोर, खड़मोर। और ये जो कंजर्वेशन रिजर्व है ये जो आपका खड़मोर जो पक्षी है इसके कंजर्वेट के लिए, इसके संरक्षण के लिए ये आपका पहला कंजर्वेशन रिजर्व है जो एक पक्षी खड़मोर के लिए है वो बनाया गया है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, खड़मोर पक्षी के संरक्षण हेतु। देखिए अब यहाँ से सवाल अगर एग्जामिनर पूछेगा तो वो इस प्रकार से पूछेगा कि राजस्थान में खड़मोर पक्षी के संरक्षण के लिए कौन सा जो जो कंजर्वेशन रिजर्व है वो बनाया गया। तो इस प्रकार से तो सवाल है वो पूछेगा नहीं, क्योंकि खड़मोर के लिए कौन सा बनाया तो अभ्यर्थी है वो नाम खड़मोर देखेगा तो खड़मोर है वो कर लेंगे ज़्यादातर है। लेकिन सवाल इस प्रकार से पूछेंगे कि राजस्थान में खड़मोर पक्षी के संरक्षण के लिए कहाँ पर कंजर्वेशन रिजर्व है वो एस्टेब्लिश किया गया है, तो खड़मोर पक्षी के संरक्षण के लिए कहाँ किया गया है, स्थान पूछा, जिला पूछा जाए तभी आप बताएंगे कि केकड़ी, अजमेर, नागौर, टोंक इस प्रकार से दे दिया जाएगा, ठीक है। तो ऐसा अगर सवाल आए खड़मोर पक्षी के लिए कहाँ पर संरक्षण रिजर्व, कंजर्वेशन रिजर्व बनाया गया है, तो वो बनाया गया है आपका केकड़ी में। और खड़मोर जो पक्षी है वो किसका मस्कट है? अजमेर का है। ये बात भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर नोट डाल देते हैं, खड़मोर पक्षी अजमेर जिले का क्या है? मस्कट है, शुभंकर है का शुभंकर है। ठीक है, खड़मोर पक्षी मस्कट तो कौन से जिले का है? अजमेर का है, लेकिन खड़मोर कंजर्वेशन रिजर्व किस जिले में है? तो खड़मोर कंजर्वेशन रिजर्व आपका इसे केकड़ी जिले में है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अजमेर में एक कंजर्वेशन रिजर्व है जिसका नाम है गंगा भैरव घाटी कंजर्वेशन रिजर्व। तो गंगा भैरव घाटी ये जो खड़मोर वाला है, गंगा भैरव घाटी है, ये 2023 में बने नवीनतम कंजर्वेशन रिजर्व है। ठीक है, तो अजमेर में कौन सा है? गंगा भैरव घाटी, गंगा भैरव घाटी। ठीक है, तो पूछा जाए कि गंगा भैरव घाटी कंजर्वेशन रिजर्व कहाँ है, तो गंगा भैरव घाटी कंजर्वेशन रिजर्व राजस्थान के अजमेर जिले में है, अजमेर में। ठीक है, तो गंगा भैरव अजमेर में, खड़मोर केकड़ी में, बीसलपुर टोंक और केकड़ी में। ठीक है, अब आगे कंजर्वेशन रिजर्व की बात करें तो सबसे ज़्यादा राजस्थान में कंजर्वेशन रिजर्व है वो शाहबाद में, यानी कि सॉरी बारह जिले में है। ठीक है, बारह में कुल सात कंजर्वेशन रिजर्व है। देखिए बात करें तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। ठीक है, टोटल कितने हैं? सात कंजर्वेशन रिजर्व हैं। जो शाहबाद कंजर्वेशन रिजर्व है ये बारह में स्थित है और राजस्थान का एरिया की दृष्टि से क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा कंजर्वेशन रिजर्व है। ठीक है, तो कौन सा आपसे पूछा जाए राजस्थान का सबसे बड़ा कंजर्वेशन रिजर्व है। ठीक है, सबसे बड़ा है तो इसका एरिया कितना है? तो एरिया है एक सौ नवासी पॉइंट तीन नौ वर्ग किलोमीटर। ठीक है, तो एक सौ नवासी किलोमीटर के साथ में राजस्थान का सबसे बड़ा एरिया के हिसाब से कंजर्वेशन रिजर्व है वो कौन सा है? शाहबाद कंजर्वेशन रिजर्व है। और ये शाहबाद तलहटी कंजर्वेशन रिजर्व है ये राजस्थान का क्या है? सेकंड लार्जेस्ट है। ठीक है, दूसरा सबसे बड़ा कंजर्वेशन रिजर्व है। इसकी अगर बात करें तो ये एक सौ अठहत्तर वर्ग किलोमीटर है और शाहबाद है ये एक सौ नवासी है। ठीक है, तो शाहबाद सबसे बड़ा है और शाहबाद तलहटी कंजर्वेशन रिजर्व राजस्थान का दूसरा सबसे बड़ा कंजर्वेशन रिजर्व है। सबसे बड़ा सबसे छोटा कौन सा है, हम असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में भी आगे है वो पढ़ेंगे, पाँच पाँच को है वो पढ़ेंगे, जो आपको ध्यान में है वो रखना जरूरी है। ठीक है, तो ये यहाँ पर एक तथ्य आप लोगों को ध्यान में रखना है और वो तथ्य कौन सा है कि राजस्थान के सर्वाधिक कंजर्वेशन रिजर्व किस जिले में है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। राजस्थान के सर्वाधिक कंजर्वेशन रिजर्व बारह जिले में है। ठीक है, सर्वाधिक कंजर्वेशन रिजर्व कौन से जिले में है? बारह जिले में है। और ये जो सोरसन कंजर्वेशन रिजर्व के नाम से तीन कंजर्वेशन रिजर्व बने हैं, Sorsan first, Sorsan second, Sorsan third. ठीक है, ये तीनों ही नवंबर 2023 को बनाए गए हैं। तो ये जो सोरसन कंजर्वेशन रिजर्व है ये विशेष रूप से जो गोडावण पक्षी है, इस गोडावण के संरक्षण के लिए ये जो कंजर्वेशन रिजर्व है वो बनाए गए हैं। गोडावण पक्षी के संरक्षण के उद्देश्य से सोरसन वाले ज़्यादातर गोडावण के संरक्षण के लिए हैं। ठीक है, तो ये हम लिखेंगे गोडावण। ठीक है, तो बारह में कौन कौन से कंजर्वेशन रिजर्व हैं, कितने हैं टोटल सर्वाधिक, और सर्वाधिक कितने हैं? सात हैं। ठीक है, तो बारह में कौन कौन से हैं? एक तो आपका शाहबाद सबसे बड़ा हो गया, बारह में ही है, और शाहबाद तलेटी कंजर्वेशन रिजर्व ये दूसरा सबसे बड़ा है, ये भी बारह में है। गोडावण पक्षियों के संरक्षण के लिए सोरसन प्रथम, सोरसन द्वितीय और सोरसन तृतीय कंजर्वेशन रिजर्व ये भी तीन बारह में है। तो तीन और दो कितने हो गए? पाँच हो गए। एक है रामगढ़ कंजर्वेशन रिजर्व और एक है बांज आंबली कंजर्वेशन रिजर्व। ठीक है, तो ये आप लोगों को याद हो गया होगा। रामगढ़ बारह में, बांज आंबली भी बारह में। रामगढ़ विषधारी जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ठीक है, रामगढ़ विषधारी की अगर बात करें तो ये मेनली बूंदी जिले में है। ठीक है, मुख्य रूप से बूंदी में है और भी आसपास के जो जिले हैं, टाइगर रिजर्व भी है ये। ठीक है, तो वो हमने डिस्कस किया। लेकिन रामगढ़ कंजर्वेशन रिजर्व की बात करें तो ये आपका कहाँ पर है? बारह में है। ठीक है, रामगढ़ कंजर्वेशन रिजर्व बारह, तो रामगढ़ कंजर्वेशन रिजर्व बारह में है। बांज आमली कंजर्वेशन रिजर्व भी बारह में, रामगढ़ और बांज आमली। इसके अलावा शाहबाद, शाहबाद तलटी, सोरसन प्रथम, द्वितीय और तृतीय। ठीक है, तो ये टोटल सात कंजर्वेशन रिजर्व है जो कि बारह में स्थित है। शाहबाद सबसे बड़ा, जो शाहबाद तलटी है वो दूसरे दूसरा सबसे बड़ा सोरसन वाले गोडावण पक्षी के संरक्षण के लिए स्थापित किए गए हैं। एक भीलवाड़ा की अगर बात करें तो शाहपुरा और भीलवाड़ा इन दोनों में एक एक कंजर्वेशन रिजर्व है। भीलवाड़ा की बात करें तो भीलवाड़ा में कौन सा है? हमीरगढ़ कंजर्वेशन रिजर्व है। ठीक है, भीलवाड़ा में कौन सा हो गया? हमीरगढ़ कंजर्वेशन रिजर्व कहाँ है? भीलवाड़ा में स्थित है। ठीक है, तो हमीर कहाँ है? भीलवाड़ा में। और एक शाहपुरा में है बीड़ घास पुलिया खुर्द। ठीक है, तो बीड़ घास पुलिया खुर्द किसमें है? शाहपुरा में। बीड़ घास पुलिया खुर्द, ठीक है। तो बीड़ घास पुलिया खुर्द कौन से जिले में? शाहपुरा में। तो ये हो गए। इसके अलावा बात करें तो जयपुर में राजस्थान में मुख्य रूप से कंजर्वेशन रिजर्व की बात करें तो तीन कंजर्वेशन रिजर्व हैं। झालाना आपा जो आमागढ़ कंजर्वेशन रिजर्व है ये आपके किसके लिए है? तेंदुआ के लिए है, तेंदुआ सफारी के लिए प्रसिद्ध है, तेंदुआ सफारी पार्क के रूप में प्रसिद्ध है। तो ये सवाल काफ़ी बार पूछा गया है कि राजस्थान में कौन सा जो कंजर्वेशन रिजर्व है वो तेंदुआ सफारी पार्क के लिए प्रसिद्ध है। तो झालाना आमागढ़ कंजर्वेशन रिजर्व जो जयपुर में स्थित है किसके लिए प्रसिद्ध है? तेंदुआ सफारी पार्क के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। और जयपुर में कौन कौन सा है? तो एक तो ये है झालाना आमागढ़ और दूसरा है बीड़ मोहाना कंजर्वेशन रिजर्व ए और बीड़ मोहाना कंजर्वेशन रिजर्व बी, ठीक है। तो ये जयपुर में बात करें तो जयपुर में कौन कौन सा है? एक तो झालाना आमागढ़, झालाना आमागढ़ कंजर्वेशन रिजर्व, एक है आपका बीड़ मोहाना, ठीक है, बीड़ मोहाना ए और बीड़ मोहाना बी, ठीक है, बीड़ मोहाना ए और बीड़ मोहाना बी। इसमें अगर बात करें तो जयपुर में टोटल तीन कंजर्वेशन रिजर्व हैं, बीड़ मोहाना ए, बीड़ मोहाना बी और आमागढ़ जो आपका झालाना आमागढ़ कंजर्वेशन रिजर्व। इसमें बीड़ मोहाना बी की बात करें तो ये एरिया के अकॉर्डिंग राजस्थान का सबसे छोटा कंजर्वेशन रिजर्व है, ठीक है। ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है, आगे हम इस पर डिस्कस भी करेंगे और भी, फिर भी यहाँ भी लिख देते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से की दृष्टि से राजस्थान का सबसे छोटा कंजर्वेशन रिजर्व। ये कुछ बातें हैं इसमें है वो नीचे लिख दी गई हैं आपको। ये वाड़ाखेड़ा या जो सुंधा माता कंजर्वेशन रिजर्व है इसको आप सबसे छोटा ना मान ले, ठीक है। तो सबसे छोटा कौन सा है आपका? बीड़ मोहाना कंजर्वेशन रिजर्व है जयपुर, जो बी है, बी वाला ये सबसे छोटा है। इसके एरिया की अगर बात करें तो ये जीरो पॉइंट एक जीरो तीन नौ स्क्वायर किलोमीटर है। ठीक है, कितना है? जीरो पॉइंट एक हज़ार उनतालीस वर्ग किलोमीटर। सबसे छोटा, सबसे बड़ा कितना है? तो बड़ा है एक सौ नवासी पॉइंट तीन नौ वर्ग किलोमीटर, दूसरा है एक सौ इकहत्तर वर्ग किलोमीटर। ठीक है, तो ये सबसे बड़ा जीरो पॉइंट एक जीरो स्क्वायर किलोमीटर है, ये इसका है वो एरिया है। ठीक है, तो सबसे बड़ा कौन सा है, सबसे छोटा कौन सा है, ये भी हम समझ गए। तो जयपुर में कितने हैं? तो जयपुर में बीड़ मोहाना, बीड़ मोहाना ए और बीड़ मोहाना बी और तेंदुआ सफारी पार्क के लिए झालाना आमागढ़ कंजर्वेशन रिजर्व है, ये आपका तेंदुआ सफारी पार्क के रूप में प्रसिद्ध है। ठीक है, आगे बात करें तो सांचौर में एक कंजर्वेशन रिजर्व है, पहले ये जालोर में था और अब सांचौर में है। ये कौन सा कंजर्वेशन रिजर्व है? तो इसका नाम है रणखार कंजर्वेशन रिजर्व है। ठीक है, कौन सा खार? रणखार, यहाँ पर है रणखार कंजर्वेशन रिजर्व है, सांचौर में है। और एरिया के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो ये राजस्थान का छठा सबसे बड़ा कंजर्वेशन रिजर्व है। और रणखार कंजर्वेशन रिजर्व की अगर बात करें तो ये राजस्थान में अगर सीक्वेंस वाइज देखा जाए तो सोलहवां कंजर्वेशन रिजर्व है। और इस कंजर्वेशन रिजर्व की अगर बात करें तो ये विशेष रूप से किसके लिए बनाया गया है? तो यहाँ पर क्या है, काफ़ी दलदली भूमि ज़्यादा है। ये सांचौर की एक तहसील है जिसका नाम है चितलवाना। ठीक है, इस चितलवाना तहसील जो कि ज़्यादातर आपके कच्छ का जो रण है उस इलाका है उससे काफ़ी है छटा हुआ इलाका है। और वहाँ पर कच्छ का रण वाला जो एरिया है गुजरात में वो कैसा है, एक दलदला और दलदली और लवणीय भूमि है। ठीक है, तो ये भी काफ़ी बड़े विस्तृत क्षेत्र में फैला दलदली और लवणीय भूमि है। और यहाँ पर जंगली जो गधे हैं वो काफ़ी बहुतायत में पाए जाते हैं। तो उन जंगली गधों के संरक्षण के लिए ये रणखार कंजर्वेशन रिजर्व है, इसको अधिसूचित है वो किया गया है। ठीक है, और आपको ध्यान में रखना है कि कच्छ का रण हैबिटाट के समरूप है। ठीक है, तो ये रणखार की बात करें तो ये जंगली गधों के लिए विशेष रूप से यहाँ पर आपके जंगली गधे हैं वो पाए जाते हैं। और दूसरी बात है कच्छ के रण हैबिटाट के जैसा है ये। ठीक है, तो ये रणखार कंजर्वेशन रिजर्व। एक है वाड़ाखेड़ा कंजर्वेशन रिजर्व। वाड़ाखेड़ा की बात करें तो ये कहाँ पर है? सिरोही जिले में है। इसको थोड़ा सा जूम शायद बड़ा है, थोड़ा ज़्यादा ही है, तो इसको छोटा कर लेते हैं ताकि आपको क्लियरली दिख पाए।
तो यहाँ पर अगर बात करें तो वाड़ाखेड़ा कंजर्वेशन रिजर्व है, ये आपका कहाँ पर है? इस सिरोही में है, सिरोही में वाड़ाखेड़ा। और एक कंजर्वेशन रिजर्व है जिसका नाम है सुंधा माता कंजर्वेशन रिजर्व है, जो कि सिरोही और जालोर में है, ठीक है। सुंधा माता जालोर और सिरोही। जालोर की बात करें तो आपका जालोर का जो भीनमाल कस्बा है, ये भीनमाल इससे लगता है, और सिरोही का रेवदर और रेवदर और इसके आसपास में कुछ एक दो छोटी छोटी जो आपके कस्बे हैं, ठीक है, वो इसमें है, वो शामिल है, ठीक है। तो सुंधा माता कंजर्वेशन रिजर्व है। केवल आपसे पूछ लिया जाए, एक जिला अगर दे दिया जाए कि किस जिले में है, तो जालोर भी दे दिया जाए, कभी भी जालोर भी मिलता है और कभी कभार है वो आपका सिरोही भी मिलता है। भीनमाल की बात करें तो ये भीनमाल में विशेष रूप से आता है और इस कंजर्वेशन रिजर्व को अभी तक अगर बात करें तो ये आपका जो भीनमाल है ये वैसे सांचौर में है वो नहीं गया है, सांचौर की सीमावर्ती है लेकिन सांचौर में अभी तक है वो गया नहीं है, भीनमाल में ही है, ठीक है, सॉरी जालोर में ही है। तो ये आपका अगर बात करें ये मुख्य रूप से यहाँ पर ये देखने को हमें मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ कौन सा कंजर्वेशन रिजर्व है? सुंधा माता कंजर्वेशन रिजर्व है। तो ये सांचौर में तो ये इस प्रकार से ये है यूं, ठीक है। तो सुंधा माता भीनमाल और आपका सिरोही जिलों के हैं, सिरोही के अंतर्गत हैं। और ये कंजर्वेशन रिजर्व किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये कंजर्वेशन रिजर्व भालू के लिए, भालू के संरक्षण के लिए यहाँ एक अभ्यारण्य के रूप में भी इसको है वो घोषित किया गया है। ये कंजर्वेशन रिजर्व वैसे बना तो 2008 में था कंजर्वेशन रिजर्व, लेकिन बाद में इस सुंधा माता को सिरोही वाले, माउंट आबू वाले कुछ एरिया को साथ में है वो जोड़ करके यहाँ पर एक भालू सेंचुरी के रूप में, बियर सेंचुरी के रूप में इसको एस्टेब्लिश है वो किया गया है, ठीक है। तो ये भालुओं के लिए प्रसिद्ध है सुंधा माता। 20 जुलाई 2020 को इसे राजस्थान का पहला व देश का चौथा भालू अभ्यारण्य या भालू कंजर्वेशन रिजर्व के रूप में सूचीबद्ध किया गया। अब 20 जुलाई 2010 को, यहाँ 20 लिख दिया मैंने, माफ़ी चाहूँगा, 20 जुलाई 2010 को ये भालू अभ्यारण्य के रूप में वो बना था। ठीक है, तो ये सवाल बहुत बार है वो पूछा गया है कि राजस्थान का पहला भालू अभ्यारण्य है वो कौन सा है, तो सुंधा माता राजस्थान का पहला है वो भालू अभ्यारण्य है। और ये जो सुंधा माता है यहाँ पर राजस्थान का पहला रोपवे भी इस्टाब्लिश है वो किया गया था। यहाँ सुंधा जी माता, जो सुंधा माता जी हैं, उन सुंधा माता जी का है वो मंदिर है इस सुंधा पर्वत पर। ठीक है, तो आपसे परीक्षा में भूगोल की दृष्टि से भी काफी बार पूछा जाता है कि सुंडा पर्वत कभी कभार लिख दिया जाता है सुंडा, ठीक है, सुंडा पर्वत या सुंधा जो पर्वत है वो राजस्थान में कहाँ है, तो सुंडा या सुंधा पर्वत ये जालोर में है, ठीक है, भीनमाल में। और इसकी अगर बात करें तो ये जो सुंधा माता जी है यहाँ पर ही राजस्थान का पहला रोपवे स्थापित किया गया था और ये राजस्थान का पहला भालू अभ्यारण्य है 2010 में। लेकिन ये जो सुंधा माता कंजर्वेशन रिजर्व है ये तो आपका कब बना था, 2008 में बना था। लेकिन सुंधा माता जो भालू अभ्यारण्य के रूप में एस्टाब्लिश किया गया था 2010 में, 20 जुलाई 2010 को। ठीक है, तो ये बातें आप लोगों को इस संबंध में हो ध्यान में हो रखना है। आगे हम और कंजर्वेशन रिजर्व की है वो चर्चा करते हैं। आइए, एक है बीकानेर में जोहड़ बीड़ कंजर्वेशन रिजर्व है, जोहड़ बीड़। ठीक है, जोहड़ बीड़ में आ, आपका क्या है, उष्ण अनुसंधान केंद्र राजस्थान के बीकानेर के जोहड़ बीड़ में है। ठीक है, तो जोहड़ बीड़ गढ़वाला कंजर्वेशन रिजर्व ये आपका बीकानेर में है। जोहड़ बीड़, जोहड़ बीड़ गढ़वाला कंजर्वेशन रिजर्व। ठीक है, तो जोहड़ बीड़ गढ़वाला कंजर्वेशन रिजर्व ये बहुत बार परीक्षा में है वो पूछा गया है। एक तो नागौर के जो आपका गोगेलाव है, रोटू है और एक जोहड़ बीड़ वाला, ये बहुत बार परीक्षा में है वो पूछा गया है कि कौन सा कहाँ पर स्थित है। ठीक है, तो जोहड़ बीड़ और एक आपका कौन सा है, गोगेलाव और रोटू है, ये तो आपके नागौर में है। ठीक है, ये आपका रोटू और ये है आपका गोगेलाव। रोटू क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का दूसरा सबसे छोटा कंजर्वेशन रिजर्व है। ठीक है, बीड़ मोहाना कंजर्वेशन रिजर्व बी है वो सबसे छोटा है और उसके बाद में सबसे छोटा है रोटू वाला है वो नागौर में स्थित है। ठीक है, और गोगेलाव है ये भी आपका नागौर में है। ये डीडवाना कुचामन में कहीं नहीं गए हैं, ये दोनों नागौर में ही है, रोटू और गोगेलाव। तो रोटू कहाँ है? नागौर में। गोगेलाव कहाँ है? नागौर में। ये रोटू नागौर की जायल तहसील में है। ठीक है, और यहाँ गुरु जाम्भोजी का एक आपका भव्य मंदिर भी बना हुआ है। और बात करें तो गुरु जाम्भोजी ने अपनी धर्म की जो बहन थी उमाबाई जिनका नाम था, उनको यहाँ पर भात भरा था, मायरा इत्यादि है वो भरा था। तो उनकी भी काफ़ी जो कहानियाँ कथा इत्यादि है वो देखने को मिलती है। तो ये रोटू आपका यही है, नागौर में है। यहाँ कहा जाता है कि गुरु जाम्भोजी ने जब भात भरने के लिए आए, मायरा भरने के लिए आए, तो यहाँ पर अपने भक्तों को, अनुयायियों की प्रार्थना पर गुरु जाम्भोजी जाम्भोजी ने यहाँ पर खेजड़ियों का बाग लगाया था। खेजड़ी वृक्ष है वो बहुतायत में यहाँ पर अपने दिव्य चमत्कारिक शक्ति के माध्यम से है वो खेजड़ियों के वृक्षों का है वो बाग लगाया था। और आज भी उन्हीं जो खेजड़ी के आसपास में बहुत सारे जो हरिण इत्यादि है, कृष्ण मृग हैं और वन्य जीव इत्यादि है वो विचरण कर रहे हैं। तो इसी को ध्यान में रखते हुए इसको राजस्थान का कंजर्वेशन रिजर्व भी स्थापित किया है और रोटू को राजस्थान का आखेट निश्चित क्षेत्र के रूप में भी है वो एस्टेब्लिश किया गया है। ठीक है, तो ये आपका कहाँ है? रोटू नागौर में है और गोगेलाव भी नागौर में है। एक आपका बात करें तो बांसियाल खेतड़ी कंजर्वेशन रिजर्व, अब यहाँ पर काफ़ी नीम के थाना में है, कुछ सीकर में है, कुछ झुंझुनू में है और कुछ यहाँ दोनों कॉमन जिलों में है। तो वो भी आप लोगों को है वो ध्यान में है वो रखना है हमें। तो नवीन नीम का थाना जिला की बात करें अगर, तो नीम का थाना में मुख्य रूप से दो आपके कंजर्वेशन रिजर्व हैं। एक तो बांसियाल खेतड़ी है और एक बांसियाल खेतड़ी बागोर कंजर्वेशन रिजर्व। ठीक है, वो कहाँ है? ये नीम का थाना में। बांसियाल खेतड़ी पहले झुंझुनू में था और नए जिले के अनुसार जो आपका नीम का थाना में चला गया है। तो एक तो बांसियाल खेतड़ी और एक बांसियाल खेतड़ी बागोर, बांसियाल खेतड़ी बागोर कंजर्वेशन रिजर्व, ये दोनों ही कहाँ पर है? नीम का थाना जिले में स्थित हैं। अब ऐसे कंजर्वेशन रिजर्व है जो कि दो दो जिलों में है, कुछ नीम का थाना में है, नीम का थाना के साथ में झुंझुनू में, और दो है नीम का थाना के साथ में सीकर में। तो एक कंजर्वेशन रिजर्व है जिसका नाम है मनसा माता। ठीक है, अगर बात करें मनसा माता कंजर्वेशन रिजर्व तो ये झुंझुनू और नीम का थाना में है, झुंझुनू और नीम का थाना में मनसा माता कंजर्वेशन रिजर्व। ये कौन से जिले में है? ये नीम का थाना का कुछ इलाका आता है और कुछ हिस्सा है झुंझुनू का इसमें सम्मिलित है। तो मनसा माता आपसे पूछ लिया जाए, यहाँ पर मनसा माता जी का मंदिर भी है, एक मनसा माता जी का मंदिर चूरू जिले में भी है।
और ये जो मंदिर है मनसा माता जी का, यहाँ पर रोपवे भी एस्टेब्लिश है वो किया हुआ है, ठीक है। तो मनसा माता अगर आपसे कंजर्वेशन रिजर्व पूछा जाए तो आप बताएंगे नीम का थाना और झुंझुनू जिला। कोई एक भी जिला आ सकता है या दोनों दो जिलों के समूह भी आ सकते हैं। तो मनसा माता झुंझुनू और नीम का थाना, ठीक है। दो जो कंजर्वेशन रिजर्व है, एक तो बालेश्वर कंजर्वेशन रिजर्व है और एक आपका है, बात करें तो शाकंभरी, ठीक है। तो शाकंभरी और बालेश्वर है, ये सीकर और नीम का थाना, इन दो जिलों में कॉमन कंजर्वेशन रिजर्व है, ठीक है। तो एक तो कौन सा है शाकंभरी और एक है आपका बालेश्वर, बालेश्वर कंजर्वेशन रिजर्व, ठीक है। तो बालेश्वर ये सीकर है और साथ में नीम का थाना है, और शाकंभरी है सीकर है और साथ में नीम का थाना है। तो सीकर वर्सेज नीम का थाना, बालेश्वर और शाकंभरी, ठीक है। झुंझुनू और नीम का थाना में कौन कौन से हैं? तो झुंझुनू और नीम का थाना में है आपका बांसियाल खेतड़ी और बांसियाल खेतड़ी बागोर, ठीक है। तो खेतड़ी नाम आए तो झुंझुनू और नीम का थाना दोनों में है बांसियाल खेतड़ी, बांसियाल खेतड़ी बागोर। केवल यहाँ पर आपसे पूछ लिया जाए कि नीम का थाना में अगर सॉरी जो झुंझुनू और नीम का थाना इन दोनों में तो है मनसा माता जी, ठीक है, लेकिन केवल नीम का थाना में पूछा जाए तो वो आपका बांसियाल खेतड़ी और बांसियाल खेतड़ी बागोर है। ये तो केवल नीम का थाना में है, लेकिन नीम का थाना वर्सेस झुंझुनू इन दोनों में पूछा जाए तो मनसा माता कंजर्वेशन रिजर्व है, ये झुंझुनू और नीम का थाना दोनों में है। ये वाला मनसा माता झुंझुनू नीम का थाना में, बांसियाल खेतड़ी बांसियाल खेतड़ी बागोर ये केवल आपका नीम का थाना में स्थित है। सीकर वर्सेज नीम का थाना, सीकर और नीम का थाना में पूछा जाए तो आपको बताना है शाकंभरी और बालेश्वर कंजर्वेशन रिजर्व। इसके अलावा दो कंजर्वेशन रिजर्व, एक सीकर में है और एक झुंझुनू में है, जिसमें बीड़ फतेहपुर तो सीकर में है और बीड़ झुंझुनू में है, ठीक है। तो ये काफ़ी बार है वो पूछा जाता है, जिसका नाम तो बीड़ झुंझुनू है, लेकिन एग्जामिनर जब पूछता है तो झुंझुनू नाम है वो हटा देता है, सीधा पूछता है बीड़ कंजर्वेशन रिजर्व किस जिले में है। तो बीड़, केवल बीड़ पूछा जाए तो झुंझुनू है, बीड़ फतेहपुर पूछा जाए तो आपका कहाँ हो जाएगा आ, सीकर में, और बीड़ घास पुलिया खुर्द पूछा जाए तो हमने देखा शाहपुरा में, बीड़ मोहाना कंजर्वेशन रिजर्व ए और बी पूछा जाए तो जयपुर में, ठीक है। तो बीड़ वाले हम अलग से लिख भी लेंगे। तो बीड़ अगर बात करें तो ये आपका बीड़ कंजर्वेशन रिजर्व है झुंझुनू में, और ये है बीड़ फतेहपुर। बात करें तो सीकर में बीड़ फतेहपुर।
बीड़ फतेहपुर ये आपका सीकर जिले में हो जाएगा। ठीक है, तो ये आप समझ गए। अब बीड़ वाला है वो थोड़ा सा लिख देते हैं क्योंकि बीड़ एक ही प्रकार का नाम वाला है तो आप कंफ्यूज भी हो सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, अगर आपसे क्या पूछा जाए, केवल पूछा जाए बीड़ कंजर्वेशन रिजर्व है, बीड़, इसका नाम तो बीड़ झुंझुनू है लेकिन ज़्यादातर परीक्षा में केवल बीड़ ही पूछा गया है। ठीक है, तो बीड़ कंजर्वेशन रिजर्व आपसे पूछा जाए तो आप बताएंगे ये है झुंझुनू में। ठीक है, बीड़ के आगे फतेहपुर लिख दिया जाए, बीड़ फतेहपुर कंजर्वेशन रिजर्व है, तो ये आपका चला जाएगा सीकर जिले में। बीड़ के आगे मुहाना लिख दिया जाए, बीड़ मुहाना कंजर्वेशन रिजर्व ए और एक है आपका बी, तो ये कहाँ है? ये है आपके जयपुर में दोनों ही। बीड़ मुहाना बी वाला है वो सबसे छोटा कंजर्वेशन रिजर्व है राजस्थान का। एक बीड़ वाला कौन सा है? बीड़ घास पुलिया खुर्द, बीड़ घास पुलिया खुर्द, बीड़ घास पुलिया खुर्द पूछा जाए तो वो कहाँ है? शाहपुरा में। ठीक है, तो ये बीड़ के नाम से चार कंजर्वेशन रिजर्व है, ध्यान में रखना है। बीड़ झुंझुनू या केवल बीड़, ये झुंझुनू में है, बीड़ फतेहपुर सीकर में है, बीड़ मोहाना जयपुर में है और बीड़ घास पुलिया खुर्द है ये आपका शाहपुरा जिले में है। ठीक है, तो ये केवल बीड़ के नाम के कंजर्वेशन रिजर्व है, ये आप लोगों को ध्यान में हो रखना है। अब बात करते हैं बीड़ झुंझुनू कंजर्वेशन रिजर्व हो गया। पाली जिले में दो कंजर्वेशन रिजर्व है, एक तो है जवाई बांध कंजर्वेशन रिजर्व पाली में, ठीक है, इसको थोड़ा सा पीछे ले लेते हैं। पाली में कौन से हैं? एक तो आपका जवाई बांध लेपर्ड कंजर्वेशन रिजर्व है, ये आपका पाली में है, ठीक है, जवाई बांध। तो दोनों का नाम वैसे जवाई के नाम पर ही है, यहाँ जवाई नदी भी गुजरती है और जवाई बांध जिसको मारवाड़ का अमृत सरोवर कहा जाता है, ठीक है, तो ये आपका इसी में है जवाई जो बांध। एक तो किसके लिए है? लेपर्ड के संरक्षण के लिए है। एक का नाम है केवल जवाई बांध कंजर्वेशन रिजर्व और दूसरे का है जवाई बांध लेपर्ड कंजर्वेशन रिजर्व सेकंड। ठीक है, तो ये किसके लिए है? तेंदुआ के लिए है, लेपर्ड के लिए है, तेंदुआ संरक्षण।
तो पाली में कितने संरक्षण रिजर्व है? दो, एक तो जवाई बांध लेपर्ड सेकंड और एक जवाई कंजर्वेशन रिजर्व, जवाई बांध कंजर्वेशन रिजर्व। अब बात करते हैं जोधपुर में, तो जोधपुर का एक कंजर्वेशन रिजर्व है जिसका नाम है गुड़ा विश्नोयान कंजर्वेशन रिजर्व। ये राजस्थान का आखेट निश्चित क्षेत्र भी है गुड़ा विश्नोयान। ये आपका जोधपुर की लूणी तहसील में है वो पड़ता है। वैसे तो जोधपुर सिटी से भी नज़दीक ही है, लेकिन लूणी तहसील जोधपुर सिटी में ना होकर के जोधपुर ग्रामीण में है वो पड़ता है। तो गुड़ा विश्नोयान कंजर्वेशन रिजर्व पूछा जाए, गुड़ा विश्नोयान आखेट निश्चित क्षेत्र पूछा जाए तो ये जोधपुर ग्रामीण में हो जाएगा। ठीक है, तो इसका नाम क्या है? गुड़ा विश्नोयान। और इनको बिश्नोई सफारी पार्क के रूप में भी जाना जाता है। यहाँ पर अगर बात करें तो बहुत सारे जो हिरण हैं और वन्य जीव इत्यादि है वो आपको देखने को है वो मिलेंगे। और काफ़ी एक प्रकार का सुरम्य माहौल है और काफ़ी जो विदेशी पर्यटक इत्यादि हैं वो भी बड़ी संख्या में जब जोधपुर के आसपास में भ्रमण के लिए जाते हैं तो यहाँ पर गुड़ा विश्नोयान में बड़ी संख्या में है वो जाते हैं। हरिण है, मोर है इत्यादि बहुत सारे पशु पक्षी इत्यादि और ग्रामीण जो जीवन का जो नज़ारा है वो यहाँ पर बहुत ही देखते ही बनता है। तो गुड़ा विश्नोयान है ये आपका जोधपुर ग्रामीण में है वो पड़ता है। ठीक है, और इसको आखेट निश्चित और कंजर्वेशन रिजर्व के रूप में अधिसूचित किया जा चुका है। एक है जोधपुर के फलोदी में कुरजा, जो कि आपका खींचन गांव है जोधपुर के फलोदी तहसील का खींचन। ठीक है, अब तो खैर जो फलोदी है वो फलोदी जिला ही बन गया है। ठीक है, तो ये जो फलोदी है इस फलोदी में कौन सा कंजर्वेशन रिजर्व है? खींचन, खींचन गांव में, फलोदी का जो खींचन है कस्बा है, इस खींचन गांव में जो कुरजा पक्षी है, इस कुरजा पक्षी को संरक्षित करने के लिए ये कंजर्वेशन रिजर्व बनाया है जिसका नाम है कुरजा कंजर्वेशन रिजर्व। तो आपसे पूछ लिया जाए कि राजस्थान में प्रवासी पक्षी जो कुरजा है वो सबसे अधिक कौन से जिले में यहाँ सर्वाधिक आपके कहाँ पर हमें देखने को मिलती है? तो एक तो खींचन है, ये जोधपुर का प्रवासी पक्षी कुरजा के लिए प्रसिद्ध है और इसी खींचन को आपका क्या बना दिया है, एक प्रकार का कंजर्वेशन रिजर्व बना दिया है जो वर्तमान में फलोदी तहसील फलोदी तहसील के फलोदी जिले में है। ठीक है, तो खींचन कहाँ है आपका? फलोदी में, पहले जोधपुर में हुआ करता था। और एक कुरजा के लिए कौन सा प्रसिद्ध है? ताल छापर, जो कृष्ण मृग के लिए और कुरजा के लिए ताल छापर अभ्यारण्य है वो भी कुरजा और कृष्ण मृग काले हिरणों के लिए प्रसिद्ध है। और ये जो आपका खींचन है ये भी किसके लिए प्रसिद्ध है? कुरजा के लिए है वो प्रसिद्ध है। तो इसका नाम भी कुरजा के नाम पर रखा गया है। कुरजा कंजर्वेशन रिजर्व राजस्थान में कहाँ है? तो ये आपका फलोदी में है। ठीक है, स्थान पूछ लिया जाए तो खींचन बताएंगे आप लोग। तो ये आपका हो गया जोधपुर, जोधपुर ग्रामीण। एक उम्मेदगंज पक्षी विहार, ये भी बहुत बार पूछा जाता है, कोटा में है।
कौन सा है? उम्मेदगंज पक्षी विहार, और ये पक्षियों के लिए है, विशेष तौर पर पक्षियों के संरक्षण के लिए। एक पक्षियों के संरक्षण के लिए अगर बात करें तो कनक सागर, ये आपका आखेट निश्चित क्षेत्र है जो कि बूंदी में स्थित है। कनक सागर वाला भी काफी बार पूछा जाता है। और उम्मेदगंज पक्षी विहार कहाँ स्थित है तो ये भी कोटा में है, ध्यान में आपको रखना है, ठीक है। बूंदी में बात करें तो ये कनक सागर, कनक सागर ये भी पक्षियों के लिए है वो जाना जाता है, पक्षी अभ्यारण्य के रूप में है वो जाना जाता है, ठीक है। तो कनक सागर आपका बूंदी जिले में स्थित है, ठीक है। और ये आपका पक्षी अभ्यारण्य हम इसको कह सकते हैं। लेकिन जो आपका अभ्यारण्य यानी कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो अभी तक इसको वो नहीं अधिसूचित किया गया है, लेकिन पक्षी अभ्यारण्य के रूप में इसको जाना जाता है। अभी तक ये आपका आखेट निश्चित क्षेत्र है, ठीक है, हंटिंग प्रोहिबिटेड एरिया। उदयपुर की बात करें तो उदयपुर में कुछ नवीन जो बने हैं, बाग दर्रा क्रोकोडाइल कंजर्वेशन रिजर्व उदयपुर में है, महसीर कंजर्वेशन रिजर्व और अमरक महादेव लेपर्ड कंजर्वेशन रिजर्व जो कि राजस्थान का सबसे नवीन कंजर्वेशन रिजर्व है, सबसे नवीन, अक्टूबर 2023 को अधिसूचना जारी हुई, ठीक है। तो उदयपुर में कितने हो गए? तीन हैं। एक तो कौन सा है आपका बाग दर्रा क्रोकोडाइल कंजर्वेशन रिजर्व है, जो क्रोकोडाइल यानी कि घड़ियाल जो आपका जलीय जीव है इसके संरक्षण के लिए है। एक महसीर है और एक अमरक महादेव लेपर्ड कंजर्वेशन रिजर्व है जो लेपर्ड तेंदुआ के संरक्षण के लिए है। तो अमरक महादेव लेपर्ड, महसीर और एक आपका है बाग दर्रा क्रोकोडाइल कंजर्वेशन रिजर्व, ठीक है। तो बाग दर्रा क्रोकोडाइल कंजर्वेशन रिजर्व कहाँ है पूछा जाए तो उदयपुर में है, ठीक है। ये तीनों ही आपके उदयपुर में है, बाग दर्रा, महसीर और अमरक महादेव लेपर्ड कंजर्वेशन रिजर्व। तो ये राजस्थान के जो छत्तीस कंजर्वेशन रिजर्व है इसके बारे में हमने डिस्कस किया। इसमें हमने देखा कि सबसे अधिक जो कंजर्वेशन रिजर्व वाला जो जिला है वो हमें कौन सा देखने को मिला है, आपका बारह जिला। इसके अलावा अगर बात करें तो आपका जयपुर में भी तीन कंजर्वेशन रिजर्व है और उदयपुर में भी तीन कंजर्वेशन रिजर्व हमें देखने को वो मिले हैं। इसके अलावा अगर बात करें तो कुछ ये जिले हैं जैसे नीम का थाना जिला है तो नीम का थाना में एक, दो, और इसमें भी यही है तीन चार पाँच। नीम का थाना में है वो पाँच कंजर्वेशन रिजर्व है वो आ, हो जाता है। कॉमनली भी अगर देखा जाए तो सबसे अधिक कंजर्वेशन रिजर्व बारह में, दूसरा जो स्थान आता है वो आपका नीम का थाना जिले का है वो आ जाएगा, और तीसरा जो स्थान आता है वो आपका बात करें तो उदयपुर और जयपुर में तीन तीन कंजर्वेशन रिजर्व हैं। तो ये आपके कंजर्वेशन रिजर्व जिले वाइज कौन से जिले में कितने क्या कंजर्वेशन रिजर्व है और किस जिले में इसकी क्या लोकेशन है वो हमने देखी। अब हम इन कंजर्वेशन रिजर्व की एक स्थापना तिथि के अनुसार थोड़ा सा इसका एक क्रोनोलॉजिकली ऑर्डर है वो देख लेते हैं, कालक्रम देख लेते हैं, पहले कौन सा बना उसके बाद में कौन सा बना। और जो 2023 में आपके एक साल पहले के जो लेटेस्ट बने हुए हैं, ठीक है, अक्टूबर 2023 तक के लास्ट के जो बने हुए हैं, तो वो लेटेस्ट वाले हम देख लेते हैं क्योंकि लेटेस्ट से संबंधित सवाल काफ़ी है वो पूछे जाते हैं। ठीक है, तो पहले तो हम ओल्डेस्ट देखते हैं, सबसे जो पुराने हैं वो कौन से हैं। तो पहला जो कंजर्वेशन रिजर्व था वो कौन सा है, बीसलपुर कंजर्वेशन रिजर्व है। ये राजस्थान का पहला कंजर्वेशन रिजर्व है। ठीक है, और इस कंजर्वेशन रिजर्व को कब अधिसूचित किया गया था, तो अधिसूचना मैंने स्टार्टिंग में पहले ही आपको बताई, तेरह अक्टूबर 2008 को ये कंजर्वेशन रिजर्व के रूप में अधिसूचित किया गया। उसके बाद में दूसरा जो है वो एक तो जोहड़बीड़ जो गाडवाड़ा कंजर्वेशन रिजर्व, जोहड़बीड़ गढ़वाल कंजर्वेशन रिजर्व बीकानेर वाला, और एक सुंधा माता कंजर्वेशन रिजर्व जो आपका बात करें जालोर सिरोही वाला, तो इसको 25 नवंबर 2008 को इन दो कंजर्वेशन रिजर्व को अधिसूचित किया गया। तो पहला तो कौन सा हो गया आपका बीसलपुर, इसके बाद में आपके सुंधा माता, और बात करें तो बीकानेर वाला जोहड़बीड़, ये आपके सेकंड फेज में जो कंजर्वेशन रिजर्व बनाए गए थे ये दो थे। और इसकी अगर बात करें तो जो सुंधा माता है ये हमने देखा कि आपका 20 जुलाई 2010 को इसको क्या है भालू अभ्यारण्य का भी दर्जा दे दिया गया था। ठीक है, भालू अभ्यारण्य के रूप में। तो भालू अभ्यारण्य कब बना ये आपसे पूछा जाए तो ये 20 जुलाई 2010 को। कंजर्वेशन रिजर्व के रूप में सुंधा माता कब स्थापित हुआ तो ये हुआ था 2008 को। ठीक है, दोनों बात आप लोग ध्यान में है वो रखेंगे। गुड़ा विश्नोईयान कंजर्वेशन रिजर्व है, इसको बाद में 2011 में 15 फरवरी 2011 में बनाया गया था। इसके बाद में शाकंभरी कंजर्वेशन रिजर्व है, ये आपका सीकर नीम का थाना वाला, ये फरवरी 2012 में। और इसके बाद में आपके कुछ 12 में, 13 में, 18 में इस प्रकार से वो बने। तो सारी की डेट आपको ध्यान में रखना ना तो इतनी पूछी जाती है और ना ही आप लोग याद है वो रख पाएंगे, तो ये रखने की आवश्यकता नहीं है। केवल स्टार्टिंग वाली दो तीन है ये आपको ध्यान में है वो रखना है। और इसके बाद में अब जो नवीन जो बने हैं ये आप लास्ट वाली थोड़ी सी है वो ध्यान में रखेंगे। अक्टूबर में जो छः और जो आठ अक्टूबर 2023 को जो बने हैं लेटेस्ट, इनकी आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है कि नवीनतम है वो कौन से हैं। ठीक है, जो अक्टूबर 2023 में राजस्थान में कितने कंजर्वेशन रिजर्व की अधिसूचना जारी है वो हुई, तो अक्टूबर 2023 में कितने की हुई है, तीन और दो, पाँच और एक छः की हो गई है। ठीक है, तो ये आपके लेटेस्ट अक्टूबर और सितंबर वाले आपको लेटेस्ट है वो ध्यान में रखना है। और 2023 में नए कितने बने हैं, तो ये यहाँ तक तो 2022 में है और ये वाले सारे 2023 में है, 21 से लगा करके 36 तक। ठीक है, और विशेष तौर पर यहाँ अगर बात करें तो ये आपको ध्यान में रखना है सितंबर और अक्टूबर वाले। तो देखिए अगर बात करें, एक तो काफ़ी बार जो पूछा जाता था पहले, खैर अब तो थोड़ा सा ये ओल्ड पड़ गया है, ये जो रणखार वाला सोलहवां कंजर्वेशन रिजर्व, तो ये जब बना था तो काफ़ी बार प्रतियोगी परीक्षाओं में है वो पूछा गया था। तेईस मई 2022 को इसी की अधिसूचना है वो जारी हुई रणखार कंजर्वेशन रिजर्व की। ठीक है, उस रणखार के बाद में अगर बात करें तो आपका शाहबाद तलहटी कंजर्वेशन रिजर्व जो क्षेत्रफल की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा है, एक सितंबर 2022 को। इसके बाद में बीड़ घास पुलिया खुर्द कंजर्वेशन रिजर्व शाहपुरा वाला, बाग दर्डा क्रोकोडाइल कंजर्वेशन रिजर्व उदयपुर का, वाड़ाखेड़ा कंजर्वेशन रिजर्व आपका सिरोही का है, ये आपका बना। और इसके बाद में अगर बात करें तो झालाना आमागढ़ कंजर्वेशन रिजर्व है, ये आपका जो तेंदुआ सफारी के रूप में जाना जाता है, ये सत्रह फरवरी 2023 को वो बना था। इसके बाद में रामगढ़ कंजर्वेशन रिजर्व, खड़मोर कंजर्वेशन रिजर्व जो केकड़ी में है, हमीरगढ़ कंजर्वेशन रिजर्व भीलवाड़ा में, कुरजा कंजर्वेशन रिजर्व ये आपका 26 अप्रैल 2023 को है वो, इसके लिए नोटिफिकेशन है वो जारी हुआ था कुरजा के लिए, कब? 26 अप्रैल 2023 को। सोरसन फर्स्ट, सेकंड और थर्ड है, ये आपके बने थे 26 अप्रैल 2023 को, ये भी एक ही डेट को वो बने थे, यानी कि हमीरगढ़, कुरजा और सोरसन ये 26 अप्रैल को बने। उसके बाद में 19 मई को बांज आंबली कंजर्वेशन रिजर्व 12 के लिए नोटिफिकेशन जारी हुआ। फिर बालेश्वर जो आपका नीम का थाना और सीकर में है 8 सितंबर को। गंगा भैरव घाटी कंजर्वेशन रिजर्व ये आपका अजमेर में है, 6 अक्टूबर को इसके लिए नोटिफिकेशन जारी हुआ। और इन 6 अक्टूबर के साथ में गंगा भैरव, बीड़ मोहाना ए और बी, महसीर, बीड़ फतेहपुर कंजर्वेशन रिजर्व और अमरक महादेव लेपर्ड कंजर्वेशन रिजर्व, तो ये वाले आपको छह कंजर्वेशन रिजर्व विशेष तौर पर ध्यान में है वो रखना है। यहाँ से गंगा भैरव घाटी तीस से लगा करके छत्तीस तक, तो छह कंजर्वेशन रिजर्व है ये राजस्थान के नवीनतम। और सबसे नवीनतम अगर पूछा जाए तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की इत्यादि जो लिस्ट इत्यादि है तो वहाँ पर भी, और जो नवीनतम फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का वार्षिक प्रतिवेदन है तो उसमें भी छत्तीसवें स्थान पर अमरक महादेव जो लेपर्ड कंजर्वेशन रिजर्व है इसको रखा है। तो सबसे नवीनतम आपसे पूछा जाए तो अमरक महादेव आप है वो बताएंगे, बाकी ये सारे एक साथ ही एक ही डेट को इसका नोटिफिकेशन तो जारी है वो हुआ है। ठीक है, वैसे अगर बात करें तो ये तीन आपके।
छः अक्टूबर को है ये वाले, और तीन ही आपके सात अक्टूबर को है। तो इसमें सबसे नवीन पूछा जाए तो ये आप अमरक महादेव को बता देंगे, सबसे नवीन व छत्तीसवां कंजर्वेशन रिजर्व। ठीक है, तो अमरक महादेव लेपर्ड उदयपुर में। बीड़ फतेहपुर कहाँ है? तो बीड़ फतेहपुर है वो सीकर में है, सात अक्टूबर को ये, और महसीर है वो सात अक्टूबर। तो आपसे पूछा जाए कि सात अक्टूबर 2023 को राजस्थान वन विभाग ने कितने जो कंजर्वेशन रिजर्व है वो अधिसूचित किए, तो तीन किए थे सात अक्टूबर 2023 को। कौन कौन से हैं? तो बीड़ जो सॉरी महसीर कंजर्वेशन रिजर्व उदयपुर का, और अमरक महादेव कंजर्वेशन रिजर्व उदयपुर का, और एक है बीड़ फतेहपुर कंजर्वेशन रिजर्व सीकर। ठीक है, तो अमरक महादेव ध्यान में रखेंगे आप, बीड़ फतेहपुर सीकर वाला ध्यान में रखेंगे, और उदयपुर का महसीर कंजर्वेशन रिजर्व जो सात अक्टूबर को है वो हुए। छह अक्टूबर को कौन से हुए? तो गंगा भैरव घाटी है अजमेर वाला, बीड़ मोहाना फर्स्ट और सेकंड बीड़ मोहाना, ये आपके छह अक्टूबर को। तो गंगा भैरव घाटी उदयपुर, बीड़ मोहाना जयपुर वाला, और सबसे जो छोटा है ये भी आपका लेटेस्ट ही बना है, सबसे छोटा छह अक्टूबर। ठीक है, तो ये आपके लेटेस्ट वाले ध्यान में है वो रखेंगे। ये तीन है सबसे नवीन। अब इनमें से तीनों में से कोई भी पूछ लिया जाता है, कोई भी एक दिया जाएगा कि राजस्थान का सबसे नवीन कंजर्वेशन रिजर्व कौन सा है, तो इन तीनों में कोई एक दिया जा सकता है, या छत्तीसवां पैंतीसवां इस प्रकार से कौन सा क्या है, तो फिर आप है वो इनको ध्यान में रखेंगे। ये फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के डेटा के अनुसार अमरक महादेव है वो लास्ट में दिया हुआ है थर्टी सिक्स नंबर पर। ठीक है, अब हम इनको थोड़ा सा आरोही अवरोही क्रम में देख लेते हैं। तो सबसे ओल्डेस्ट और सबसे जो आपका लेटेस्ट कौन सा है, तो ओल्डेस्ट है वो बीसलपुर कंजर्वेशन रिजर्व है तेरह अक्टूबर 2008 को, और सबसे जो लेटेस्ट है वो अमरक महादेव लेपर्ड कंजर्वेशन रिजर्व उदयपुर में है, सबसे नवीन है। ठीक है, अब बात करते हैं कि क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा कंजर्वेशन रिजर्व है वो कौन सा है। तो हमने देखा कि शाहबाद कंजर्वेशन रिजर्व बारह में स्थित है और ये क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा एक सौ नवासी पॉइंट तीन नौ वर्ग किलोमीटर इसका एरिया है और एरिया के हिसाब से सबसे बड़ा कंजर्वेशन रिजर्व है। और दूसरा सबसे बड़ा कौन सा है? शाहबाद तलहटी कंजर्वेशन रिजर्व, ये राजस्थान का दूसरा सबसे बड़ा है। इसके बाद में शाकंभरी कंजर्वेशन रिजर्व सीकर और नीम का थाना में अवस्थित राजस्थान का तीसरा सबसे बड़ा है। और सुंधा माता कंजर्वेशन रिजर्व राजस्थान का चौथा सबसे बड़ा है और सबसे ऊंचाई पर स्थित राजस्थान का कंजर्वेशन है। और मनसा माता कंजर्वेशन रिजर्व ये झुंझुनू और नीम का थाना में है, 102 वर्ग किलोमीटर है। तो यहाँ पर ये जो पांच कंजर्वेशन रिजर्व है, ये पांच कंजर्वेशन रिजर्व सबसे बड़े आपको ध्यान में रखना है। कौन सा?
तो शाहाबाद कंजर्वेशन रिजर्व है, शाहाबाद तलेटी कंजर्वेशन रिजर्व, उसके बाद में आप शाकंभरी माता जी पर जाएंगे, फिर सुंधा माता जी और फिर मनसा माता जी, ठीक है। तो तीन माता जी ध्यान में रखना है। पहले तो आपके शाहाबाद और शाहाबाद तलहटी दो तो हो गए, फिर शाकंभरी माता, सुंधा माता, मनसा माता, शाकंभरी सुंधा मनसा, शाकंभरी सुंधा मनसा, शाकंभरी सुंधा मनसा। तो माता जी है, माता जी में शाकंभरी सबसे बड़ी, उसके बाद में सुंधा जी बड़े, फिर आपके मनसा माता जी हैं। तो ये आप लोग ध्यान में है वो रखेंगे, बहुत इजी है वैसे, ठीक है। तो राजस्थान के पांच कंजर्वेशन रिजर्व ऐसे हैं जिसका जो एरिया है वो कितना है, एक हज-, एक सौ वर्ग किलोमीटर से अधिक है, ठीक है। राजस्थान के पांच कंजर्वेशन रिजर्व ऐसे हैं जिनका कुल क्षेत्रफल सौ वर्ग किलोमीटर से अधिक है, ठीक है। सौ वर्ग किलोमीटर से अधिक वाले कितने हैं आपके, पांच हैं। और ऐसे पूछ लिया जाए कि डेढ़ सौ से अधिक कितने हैं, तो डेढ़ सौ से अधिक है वो दो। और राजस्थान का सबसे बड़ा कंजर्वेशन रिजर्व है शाहबाद बारह का कंजर्वेशन रिजर्व, शाहबाद तलहटी दूसरे बड़ा है, उसके बाद में शाकंभरी माता, सुंधा, मनसा माता, ठीक है। ये ध्यान में रखना है सबसे बड़े वाले। सबसे छोटा कंजर्वेशन रिजर्व की बात करें तो हमने देखा कि बीड़ मोहाना कंजर्वेशन रिजर्व है जो कि आपका 6 अक्टूबर 2023 को अस्तित्व में आया था, जयपुर में स्थित है और राजस्थान का सबसे छोटा कंजर्वेशन रिजर्व है, ठीक है। कैसा है, स्मॉलेस्ट, ठीक है। और ये है बिगेस्ट, सबसे बड़ा। तो ये आपके सीक्वेंस ही दिए हुए हैं, ये अवरोही क्रम इसका है। और यहाँ पर अगर बात करें कि ये आरोही क्रम है इसका, ठीक है। ये आपका इसकी अगर बात करें डिसेंडिंग ऑर्डर और ये असेंडिंग ऑर्डर है, आरोही क्रम के अनुसार आपसे पूछ लिया जाए तो ध्यान में रखना है। आरोही क्रम यानी कि बढ़ता हुआ क्रम, पहले छोटे आएंगे फिर है वो बड़े आएंगे। और ये किस क्रम में दिए हुए हैं, अवरोही क्रम, डिसेंडिंग ऑर्डर, ठीक है। तो पांच जो बड़े हैं वो और पांच छोटे कौन से हैं, तो बीड़ मोहाना कंजर्वेशन रिजर्व सबसे छोटा है और रोटू जो कंजर्वेशन रिजर्व है वो नागौर में सबसे दूसरा सबसे छोटा, ठीक है, दूसरा सबसे छोटा कंजर्वेशन रिजर्व है रोटू नागौर। इसका एरिया कितना है? जीरो पॉइंट, यानी कि 2023 में जब ये नहीं बना था बीड़ मुहाना, उससे पहले आपका राजस्थान का सबसे छोटा कंजर्वेशन रिजर्व कौन सा था? रोटू वाला था। लेकिन ये जो बन गया है तो अब रोटू दूसरे स्थान पर आ गया है और बीड़ मोहाना कंजर्वेशन रिजर्व है ये प्रथम स्थान पर आ गया है। इसका जीरो पॉइंट सात दो आठ छः वर्ग किलोमीटर है। सोरसन थर्ड कंजर्वेशन रिजर्व की बात करें तो ये बारह में स्थित है और ये आपका तीसरा सबसे बड़ा है। देखिए बारह की अगर बात करें तो शाहबाद और शाहबाद तलहटी है, ये पहला सबसे बड़ा शाहबाद, दूसरा शाहबाद तलहटी है। और बारह में ही स्थित आपका सोरसन जो थर्ड है ये राजस्थान का तीसरा सबसे छोटा है। ठीक है, तो बीड़ मोहाना है ये जयपुर में सबसे छोटा, रोटू दूसरा सबसे छोटा और सोरसन थर्ड कंजर्वेशन रिजर्व बारह में है ये तीसरा सबसे छोटा है। इसके बाद में बीड़ घास फुलिया खुर्द कंजर्वेशन रिजर्व है ये शाहपुरा में स्थित चौथा सबसे छोटा है। और फिर महसीर कंजर्वेशन रिजर्व जो सबसे लेटेस्ट में बना है ये आपका पांचवें स्थान पर छोटों के क्रम में है वो आता है। ठीक है, तो यहाँ पर भी आपको कुछ जो फैक्ट्स इत्यादि है वो ध्यान में है वो रखना है। एक तो ये ध्यान में रखेंगे कि राजस्थान के ऐसे कितने कंजर्वेशन रिजर्व है जिसका एरिया है वो एक वर्ग किलोमीटर से भी कम है, तो ऐसे चार कंजर्वेशन रिजर्व है जिसका एरिया एक वर्ग किलोमीटर से भी कम है। बीड़ घास सॉरी बीड़ मोहाना, रोटू, सोरसन और बीड़ घास फुलिया खुर्द। ठीक है, राजस्थान के कुल चार ऐसे कंजर्वेशन रिजर्व हैं जिनका क्षेत्रफल एक वर्ग किलोमीटर से भी कम है। ठीक है, एक वर्ग किलोमीटर से भी कम कौन से हैं? ये आपके चार हैं एक से कम क्षेत्र वाले। ठीक है, तो एक से अधिक वाले कितने हो गए? तो शेष बचे जो बत्तीस है उसका जो एरिया है वो एक से अधिक है। और सौ से अधिक वाले कितने हैं? तो सौ से अधिक वाले ये पाँच है, इससे बाद में सौ से कम वाला ही है। ठीक है, और सबसे छोटा ध्यान रखेंगे बीड़ मुहाना कंजर्वेशन रिजर्व, दूसरा सबसे छोटा है वो आपका रोटू वाला है। तो ये कुछ जो फैक्ट्स इत्यादि है वो आपको उनके छोटे बड़े के क्रम में ध्यान में हो रखना है। बाकी यहाँ पूरी डिसेंडिंग ऑर्डर में पूरी लिस्ट है वो दी हुई है। तो यहाँ अगर आप देखें तो ये पांचवा यहाँ 102 है और रणखार जो छठा है ये आपका बहत्तर पॉइंट आठ आठ वर्ग किलोमीटर है। तो ये आपका छठे नंबर का हो जाएगा, सौ वर्ग किलोमीटर से कम है, ठीक है। तो ये इनका पूरे का एरिया है। पूरा एरिया ना तो आप याद कर पाएंगे और ना ही इतना परीक्षा में वो पूछा जाता है इसके संबंध में। फिर अभ्यारण्य वाला तो ध्यान में आप रखेंगे निश्चित तौर पर, लेकिन ये वाला इतना आपको स्टार्टिंग वाले जो पांच रख लेना और बाकी जो लास्ट वाले हैं वो लास्ट से पांच, स्टार्टिंग के जो पांच हैं वो रख लेना, यही बहुत है, ठीक है। और इससे टोटल जो कंजर्वेशन रिजर्व है, इन टोटल कंजर्वेशन रिजर्व का जो एरिया है वो कितना है, तो इनका एरिया साढ़े चौदह सौ वर्ग किलोमीटर है, चौदह सौ पचास पॉइंट दो एक वर्ग किलोमीटर है। और ये राजस्थान के टोटल ज्योग्राफिकल एरिया के जीरो पॉइंट चार दो तीन प्रतिशत, जीरो पॉइंट चार दो तीन प्रतिशत हिस्सा है वो रखते हैं, ठीक है। तो ये भी यहाँ पर है वो लिख देते हैं, राजस्थान में कुल छत्तीस कंजर्वेशन रिजर्व हैं जिनका कुल क्षेत्रफल चौदह सौ पचास पॉइंट इक्कीस वर्ग किलोमीटर है, जो राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का कितना है, जीरो पॉइंट चार दो तीन प्रतिशत है। तो राजस्थान के टोटल ज्योग्राफिकल एरिया का कितना है, जीरो पॉइंट चार दो तीन प्रतिशत, और टोटल इसका एरिया है साढ़े चौदह सौ वर्ग किलोमीटर, ठीक है। तो ये आप लोगों को इस कंजर्वेशन रिजर्व के बारे में हो ध्यान में रखना है। तो हमने इसके बारे में क्या पढ़ा कि कंजर्वेशन रिजर्व कहते किसको हैं, सबसे पहले कौन सा बना, सबसे बाद में कौन सा बना। और इसके अलावा बात करें तो कंजर्वेशन रिजर्व जिला के अनुसार हमने लोकेशन देखी कि कौन सा कंजर्वेशन रिजर्व किस जिले में स्थित है, जिसमें केकड़ी और टोंक में बीसलपुर, केकड़ी में खड़मोर है, गंगा भैरव घाटी अजमेर में, शाहबाद बारां में, और बांज आमली है ये भी बारां में है, तोरसन ये भी बारां में है। हमीरगढ़ की बात करें तो ये भीलवाड़ा में, बीड़ घास पुलिया खुर्द शाहपुरा, झालाना आमागढ़ जयपुर में, बीड़ घास मुहाना है ये आपका जयपुर में। इसके अलावा रणखार है ये सांचौर में, वाड़ा खेड़ा सिरोही में, सुंधा माता जालोर और सिरोही में। इसके बाद में हमने देखा।
जोहड़ बीड़ बीकानेर, गोगेलाव नागौर, रोटू नागौर, बांसियाल खेतड़ी नीम का थाना, बांसियाल खेतड़ी बागोर है ये भी नीम का थाना में है, बालेश्वर सीकर और नीम का थाना, शाकंभरी सीकर नीम का थाना, बीड़ फतेहपुर है ये आपका सीकर में, मनसा माता झुंझुनू और नीम का थाना, बीड़ झुंझुनू ये आपका झुंझुनू में है, जवाई बांध है वो पाली में, जवाई बांध ये भी पाली में, जवाई बांध लेपट भी पाली में है, गुड़ा विष्णुयान जोधपुर में, कुरजा फलोदी में, उम्मेदगंज पक्षी विहार कोटा में, ठीक है, बागदड़ा क्रोकोडाइल है उदयपुर में, महसीर उदयपुर में और अमरक महादेव लेपर्ड है ये उदयपुर में। तो ये आपके टोटल कंजर्वेशन रिजर्व जिनके बारे में हमने वो अध्ययन है वो किया, ठीक है। सिरोही वाला खैर है शायद कुछ है वो यहाँ से स्किप हुए नहीं, हमने देख लिया। ये जो वाड़ा खेड़ा है ये यहाँ पर हमने लिखा नहीं, वाड़ा खेड़ा ये आपका कहाँ है, सिरोही में स्थित है, तो ये भी आप लोग ध्यान में रखेंगे, वाड़ा खेड़ा, ठीक है। तो वाड़ा खेड़ा सिरोही में। तो ये सारे के सारे आपके 36 कंजर्वेशन रिजर्व जो आपके कब क्या बने वो भी यहाँ पर आप है वो देख सकते हैं। स्टार्टिंग वाले आपको ध्यान में रखना है, फर्स्ट तेरह अक्टूबर, लास्ट सात अक्टूबर 2023। तो ये कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट्स आप लोग है वो ध्यान में रखेंगे इस संबंध में। तो thank you so much all of you, बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।